गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से PHP में Loops काम करते हैं और Loops PHP में क्या होते हैं। तो हम लोग यहाँ पर सबसे पहले क्या करते हैं, अपने XAMPP को चालू कर लेते हैं। एज ऑलवेज, जैसे कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया है कि XAMPP जो है वो यहाँ पर आप लोग XAMPP control dot E X T को चला के स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को अपाचे स्टार्ट करना है, MySQL start अभी मत करना, ठीक है। मैंने इसको मिनिमाइज़ किया और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे PHP की ट्यूटोरियल की playlist को एक्सेस नहीं किया तो काइंडली यहाँ क्लिक करके आप लोग ऊपर इसको बुकमार्क कर सकते हैं और नीचे यहाँ क्लिक करके इसको सेव कर सकते हैं ताकि ये playlist आपकी हो जाए। अब मैं आ जाऊँगा वापस से अपने VS Code में, यानी कि विजुअल स्टूडियो कोड में, और यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊंगा कि मेरा XAMPP start होने के बाद जैसे मैं यहाँ पर local host C W H P W H जो कि मेरे PHP जो कि मेरे प्रोजेक्ट का नाम है वो डालूंगा तो मेरे सारे के सारे ये जो मैंने फाइल्स बनाई हैं यहाँ पर वो शो होने लग जाएंगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा 12 अंडरस्कोर और Loops डॉट पी एच पी और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा कुछ इस तरह से। और यहाँ पर ये करने के बाद जैसे ही मैंने ये किया PHP और इस तरह से बनाया, मैं इसके अंदर PHP का कोड लिख सकता हूँ। तो मैं अगर एको करके यहाँ पर लिखूँगा while Loops in PHP और सेमी कोलन लगा के आप लोगों को दिखाऊँ, यहाँ पर रिलोड करके इस Loops dot P H P file को जैसे ही मैं खोलूँगा ये मुझे यहाँ पर दिख जाएगा। तो ये तो हमने ऑलरेडी देख रखा है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है अभी तक। लेकिन जो मैं आप लोगों को बात यहाँ पर बताना चाहता हूँ वो कुछ ये है कि आप लोग अगर चाहते हैं किसी चीज़ को रिपीटेडली करवाना तो आप लोग यूज़ कर सकते हैं Loops को। तो Loops जो है आप लोगों को इस तरह से काम में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैंने ये खोला इस फाइल को और मैं आप लोगों से कहूँगा कि आप एक से लेके पाँच तक नंबर को प्रिंट कराओ यहीं पर, ठीक है। यहाँ पर मुझे एक दो तीन चार पाँच करके नंबर चाहिए एक से लेके पाँच तक। तो आप लोग बोलोगे ठीक है अरे भाई आपने बोला है तो ये लो आपकी बात रख देते हैं। तो आप लोग बोलोगे एको वन और उसके बाद कुछ इस तरह से टू, फिर उसके बाद थ्री, फोर और फाइव, ठीक है। तो आप लोग बड़े आराम से इसको कर दोगे। आप बोलोगे यार ये लो, क्या याद रखोगे अरे भाई आपकी भी बात जो है मानी, वन टू थ्री फोर फाइव। अब मैं कहूँगा इसको मुझे न्यू लाइन में चाहिए तो आप कहोगे यार हैरी भाई कैसा मजाक करते हो, आराम से जो है बी आर टैग लगा लो ना, इतना क्यों परेशान करते हो। तो इस तरह से आप बी आर टैग लगा के मुझे दे दोगे और यही चीज़ जो है कॉपी करके आप सब जगह यहाँ पर ऐसे कर सकते हो। तो मैं एक लाइन में भी इसको लिख सकता हूँ, जस्ट टेलिंग, मैं इसको एक लाइन में भी लिख सकता हूँ, एको और फिर बी आर और इस तरह से मैंने इसको इस तरह से खोल बंद कर देना। तो ये यहाँ पर आप लोगों को इस तरह से अगर करोगे, आप इसको रिलोड करोगे एक दो तीन चार पाँच यहाँ पर आ गया।
और अगर आप लोग चाहते हो कि ये वाइल Loops इन PHP के बाद भी एक ब्रेक आ जाए तो आप ऐसे कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच यहाँ पे आ गया, आप बोलोगे हरी भाई खुश रहो और आबाद रहो, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ इसको पचास तक कर दो तो आप बोलोगे यार ये क्या लेबर करवा रहे हो आप, मजदूरी इतनी जो है क्यों करवा रहे हो, एक से लेकर पचास तक आप इसको कॉपी करके नीचे लिख दोगे। लेकिन अगर शायद मैं आपसे पाँच हज़ार तक लिखने को बोलूँ तो आप लोग जो है मेरी बात को रखना बंद कर दें, आप कहें यार क्या मजाक करते हो यार, नहीं पाँच हज़ार नहीं, पाँच हज़ार बहुत ज़्यादा है। तो ऐसी चीज़ को करने के लिए आपके पास Loops होते हैं PHP के अंदर। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि एक से पाँच हज़ार तक अगर आपको प्रिंट कराना है तो वो आप कैसे करा सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग जो है Loops के लिए आ, सबसे पहले देखेंगे वाइल Loops. तो लूप का बेसिक हमने देखा, किसी भी चीज़ को रिपीटेडली करवाना है और इस एग्जाम्पल के थ्रू हम समझेंगे इस चीज़ को, हम लोग Loops का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो एक बार कोई चीज़ आप कर रहे हैं और आप लोग अलग-अलग चीज़ों के लिए उसको कराना चाहते हैं, उस सैम्पल कोड को रन कराना चाहते हैं, तो आप लोग Loops का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो वाइल Loops की बात करते हैं। वाइल लूप का सिंटैक्स क्या होता है सबसे पहले, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसको कमेंट आउट कर दूंगा इसे, ठीक है। और मैं यही चीज़ आपको लूप से करके दिखाऊंगा। तो आप लोग लिखें वाइल, और ये नए लोगों को बहुत अजीब लगेगा लेकिन मैं बता रहा हूँ, वाइल के बाद एक ब्रैकेट खोलें आप और कोई भी कंडीशन आप लोग लिख दें। जैसे मैं लिख दूँ I is less than ten, ठीक है, या फिर लिख देता हूँ फाइव। उसके बाद आपको इस तरह से ऐसे करना है और आपको लिखना है एको आई, और उसके बाद आपको लिखना है एको ये बी आर, और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर लिखना है आई प्लस प्लस, और आपको यहाँ पर आई को ज़ीरो से इनिशियलाइज करा देना, ठीक है। तो dollar I is equal to zero, और ऑब्वियसली यहाँ भी डॉलर जो है लगाना पड़ेगा, तो डॉलर यहाँ भी लगा देते हैं, ये लो जी, ठीक है। आपने जैसे ये किया और आप लोग इसके बाद इसको रन करोगे, मैं यहाँ सेमी कॉलन लगा लेता हूँ ज़रा, और आप लोग इसको जो है रन करोगे, इसको रिलोड करोगे तो आप लोग देखो zero one two three four, लेकिन मुझे एक दो तीन चार पाँच चाहिए, तो आप लोग एको करा सकते हो आई प्लस वन को, क्योंकि यहाँ पर इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होती है और मैंने इसीलिए आई को ज़ीरो लिया, ठीक है। मैंने आई को ज़ीरो लिया और मैंने तब तक इसको रन कराया जब तक आई की वैल्यू पाँच से कम है तब तक। अभी मैं इसका एग्जीक्यूशन बताऊंगा कैसे होता है, लेकिन आप लोग उससे पहले ही देख लो कि एक दो तीन चार पाँच यहाँ पर प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच यहाँ प्रिंट हो रहा है, और ये होने के बाद मैं क्या करूँगा कि इसको मैं आप लोगों को समझाता हूँ। तो सबसे पहले हमने आई नाम का एक वेरिएबल बनाया जो कि ज़ीरो था, ठीक है। और उसके बाद आई को जब मैंने ज़ीरो किया तो मैंने यहाँ पर एक वाइल लूप चालू किया। मैंने कहा देखो भाई ऐसा है, इसके अंदर, इस लूप के अंदर, यानी कि जो तीन लाइनें हैं, ज़्यादा भी हो सकती थी लेकिन अभी के लिए तीन लाइनें हैं, इनको तब तक एग्जीक्यूट करते रहो, तब तक एग्जीक्यूट करते रहो जब तक ये कंडीशन फॉल्स ना बन जाए। तो सबसे पहले आई की वैल्यू ज़ीरो है, ये condition zero is less than five is true, तो ये अंदर जाएगा और प्रिंट कर देगा इसको, वन प्रिंट करेगा और बी आर प्रिंट करेगा। फिर वापस आएगा ये और ऑब्वियसली I की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर देगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने आई प्लस प्लस लिखा हुआ है।
फिर वापस से आएगा वाइल के अंदर, और वाइल के अंदर मैंने क्योंकि लिखा हुआ है यहाँ पर i is less than five i की वैल्यू अब वन हो चुकी है क्योंकि मैंने यहाँ पर इंक्रीमेंट कर दिया। तो आप लोग इसकी क्रोनोलॉजी समझो। आप क्रोनोलॉजी समझिए, सबसे पहले क्या होगा कंडीशन चेक होगी, फिर ये एग्जीक्यूट होगा, फिर वापस से कंडीशन चेक होगी, ये एग्जीक्यूट होगा, कंडीशन चेक होगी, ये एग्जीक्यूट होगा, कंडीशन चेक होगी, ये एग्जीक्यूट होगा, और ये तब तक चलता रहेगा जब तक कि कंडीशन फॉल्स ना हो जाए। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुई, ये इस वाइल को छोड़ के नीचे आ जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर इस तरह से आप लोग जो है कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, इस चीज़ को मैंने वाइल लूप के अंदर डाल दिया, ठीक है। तो वाइल लूप से मैं एक चीज़ को बार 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 एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। तो ये है हमारा वाइल लूप का काम। अब अगर मैं इसको पाँच हज़ार कर दूँ, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बोला था एक से पाँच हज़ार तक प्रिंट करो, तो ये इतनी कम लाइन ऑफ कोड में ही मेरा पाँच हज़ार तक ही प्रिंट कर देगा, लेकिन ये थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, बट अगेन ठीक है। तो ये देखो इतना बड़ा पेज मैंने देखो पाँच हज़ार तक पूरा प्रिंट करा दिया वन से लेके। तो वाइल Loops इसी नामुमकिन को मुमकिन बनाते हैं। शायद अगर एको कर करके आप पाँच हज़ार तक जाते तो मुझे नहीं लगता कि आप पहुंच पाते इतने आसानी से जितने आसानी से आप Loops की मदद से पहुंच पाओगे, ठीक है। तो पाँच हज़ार, पाँच लाख और भी जब आप कंडीशंस वगैरह और लिखोगे तब आपको पता चलेगा कि आ, ये जो Loops हैं ये कितने कामदायक हैं, ठीक है। सो इस तरह से आप लोग जो है इसको कर सकते हो। अब मैंने आई को एक से इंक्रीमेंट किया अपने कोड में, आपने यहाँ पर देखा कि आई प्लस प्लस किया। मैं आई को अगर दो से इंक्रीमेंट करता तो क्या होता, तो आई दो दो करके इंक्रीमेंट होता और एक के बाद मुझे तीन दिखता, फिर पाँच दिखता। अगर मैं आई को तीन से इंक्रीमेंट करता तो यहाँ पर मुझे एक के बाद चार दिखता, फिर सात, दस, तो इस तरह से दिखता। तो आपको बेसिकली एक सिंपल सा फ्लो फॉलो करना है कि आई की वैल्यू पहले क्या थी, zero, zero plus one print हो गया। उसके बाद आई की वैल्यू क्या हो गई, आई की वैल्यू हो गई तीन, क्योंकि जीरो में तीन जोड़ो तो तीन होता है। फिर उसके बाद तीन is less than पाँच हज़ार है तो फिर चार प्रिंट हो जाएगा। तो ऐसे ही चलता रहेगा लूप। तो आप लोग ड्राई रन करो, इस लूप को अनफोल्ड करो। अनफोल्ड करने का मतलब क्या है, क्या ये प्रिंट करेगा, इसको कॉपी पे लिखो, आई की वैल्यू अब ये जहाँ जहाँ एको है वहाँ वहाँ प्रिंट करते जाओ, तो इसको ड्राई रन बोलते हैं। जैसे कि मुझे इस लूप का ड्राई रन करना है तो मैं कहूँगा आई की वैल्यू जीरो, ये condition true, zero is less than five thousand, तो zero plus one one print हो गया, ठीक है। और बी आर प्रिंट हो गया, इसलिए मैंने एंटर मार दिया। आई की वैल्यू अब कितनी हो गई, आई की वैल्यू हो गई अब तीन, क्योंकि जीरो प्लस तीन तीन होता है। तीन is less than पाँच हज़ार, यस, चार, तीन और एक चार, और एको किया इसको और बी आर को तो चार प्रिंट हो गया। और ऐसे ही आप जो है ड्राई रन करके और जो प्रिंट वैल्यूज़ हैं उनको यहाँ तक नीचे को जा सकते हैं, ठीक है। सो I hope कि ये चीज़ जो है क्लियर हो गई होगी सब लोगों को। तो ये था वाइल लूप हमारा PHP के अंदर। सो गाइस इसकी मदद से आप लोग जो है कुछ भी कितनी भी बार जो है प्रिंट कर सकते हैं। अब ये यहाँ पर तीन लाइंस ऑफ कोड था, अब ये ज़्यादा भी हो सकता है। तो अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊँ कि ये तीन लाइंस ऑफ कोड है, इसी के साथ साथ अगर मैं यहाँ पर लिखूँ the value is और इस तरह से सेव करूँ और यहाँ पर सेमीकोलन लगाऊँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं the value of I is one four seven ऐसे करके जो है आ गया है। तो ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपको तीन ही लाइन लिखनी है, दो ही लाइन लिखनी है, आप कितनी भी लाइन यहाँ पर लिख सकते हैं। इसी के साथ साथ कितने भी वेरिएबल्स भी बना सकते हैं। जैसे मैं अगर एक्स को कर दूँ नौ और यहाँ पर मैं आई को तीन से इंक्रीमेंट करूँ, और मैं यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग कर रहा हूँ प्रोग्राम को बाय द वे मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन मैं बस आप लोगों को ये दिखाना चाहता हूँ कि अगर मैं दो वेरिएबल्स ले लूँ तो यहाँ पर मैंने प्लस इक्वल्स टू फोर कर दिया और यहाँ पर मैं dollar x is less than six, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर जो है मैंने कहा कि जब एक्स छः से छोटा हो या फिर सिक्सटी से छोटा हो और उसी के साथ साथ आई पाँच हज़ार से छोटा हो तभी ये एग्जीक्यूट करना, ठीक है। तो ये मुझे ये आउटपुट देगा जो कि आई को सैंतीस तक ही पहुंचाता है, क्योंकि आई जब तक सैंतीस तक पहुंचा उससे पहले पहले ही जो एक्स है वो क्या हो गया था, साठ से बड़ा हो गया था, इसलिए पूरी कंडीशन जो है फॉल्स हो गई, क्योंकि मैंने यहाँ पर ये डबल एंड ऑपरेटर लगाया हुआ था और इसकी वजह से ये पूरी जो ओवरऑल कंडीशन थी वो फॉल्स हो गई। तो अगर आप लोग यहाँ पर आ जाए वीडियो में, पूरे वीडियो में, तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि ये लॉजिकल ऑपरेटर्स के अंदर था ऑपरेटर जो कि मैंने आप लोगों को बताया था डबल एंड वाला। सो आई होप कि आप लोग जो है समझ गए होंगे इस चीज़ को। और मैं यहाँ पर अभी एक काम करता हूँ, कन्फ्यूजन को कम करने के लिए और प्रोग्राम को अच्छी तरह समझाने के लिए इसको पाँच कर देता हूँ और एक्स को हटा देता हूँ, क्योंकि एक्स जो है उसको मैंने सिर्फ आप लोग को ये बताने के लिए यूज़ किया था कि आप लोग इसको यहाँ पर आराम से ये कर सकते हैं, कितने भी वेरिएबल्स लेके और कितनी भी बड़ी कंडीशन लेके कर सकते हैं। तो मैंने इसको प्लस इक्वल्स टू को वन कर दिया ताकि एक से पाँच तक जो है, जो कि मैंने ऊपर प्रिंट किया था वो प्रिंट हो जाए। ये सारा का सारा Source Code आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, मैं दे दूंगा लिंक आप लोगों को, तो प्रोग्राम को भी आप लोग जो है फॉलो करते रहना। और अगर आप लोग टाइप करते हैं खुद से प्रोग्राम को तो उससे अच्छा तो कुछ होगा ही नहीं, ठीक है। सो ये प्रोग्राम है, ये आपको मिल जाएगा, टेंशन मत लेना डिस्क्रिप्शन के अंदर। और ये जो playlist है इसको ज़रूर से एक्सेस कर लें आप ऊपर क्लिक करके, नीचे क्लिक करके आप बुक मार्क कर लें इस playlist को और सेव कर लें ताकि ये playlist आपकी हो जाए और शुरू से आखिर तक PHP मेरे साथ सीख पाएँ। गाइस इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, अगर आप लोग लाइक करेंगे तो मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.